हर आंगन में चम चम के म्याय का रौशन तारा यही संकर्भ हमारा 36 गड राज विदिक स्य अप्राधिकरं का है यह सँकर्ण जन जन तक पहुचे जन चेतना। नमश्कार। हमारी समाज का कोई भी वेक्ती समाजिक, आर्तिक या राजनितिक यह अनिकिसी कारण से नियाय पाने से वन्चित ना हो window या कोई भी वेक्ति अन्य किसी के विदिक अधिकारों का हनन ना कर पाए इस संकल्प को आत्मसाथ कर 36 गड़ राज विदिक्सिव अपराधिकरण एवं उसके अंतरगत समस्त जिला विदिक्सिव अपराधिकरण एवं तालुका विदिक्सिव समीती पूर्ण निस्ठा के सा सतत प्रयतनशील हैं आमजन तक उनके कानूनी अधिकार सुलप कराने हेतु 36 गड़ राज विदिक्सिव अपराधिकरण द्वारा इप्लेटफॉर्म पर जन्चेतना नाम से एक अनूठी पहल प्रारंब की गई है जिसके तहत नियायधीश आप सभी के समक्ष कानूनी जा समाज के जोलंत विशय, बाल तसकरी या बाल सोशन के विशय में कानूनी जानकारी देने के लिए आप सभी के समक्ष उपस्तित हुआ हूं कहा जाता है कि बच्चे हमारे देश का भविश्य हैं यह बात सहीं भी है किन्तो जितनी आसानी से हम इस बात को बोलते हैं क्या हम और आप उतने ही समवेदनशील हैं हमारे देश के बच्चे जो कि हमारे भविश्य हैं इनकी सुरक्षा उन संवेदनशील होते तो हमारे भारत देश में हर एक मिनट में आठ बच्चे लापता नहीं होते यह आकड़ा यह दर्शित करने के लिए परियाप्त है कि हम अपने की मुस्कान चंचलता युम जग्यासा एक स्वस्त बच्चपन की पहचान होती है मुस्कुराते खिलकलाते बच्चे बड़ों का दर्ध हर लेते हैं किन्तु वरतमान में खिलकलाता मुस्कुराता बच्चपन सिस्क्यों में बदलता जा रहा है आखिर ऐसा क्यों हो रहा है आखिर हमारे बच्चे इस अबोद उमर में क्यों अपराद का शिकार होते हैं या क्यों उन्हें अपराद के दल्दल में धकेल दिया जाता है क्यों हमारी बच्चियां यौन शोशन का शिकार होती हैं यदि हम इस बिंदू पर विचार करें कि क्यों अपराधी इस बाल उम्र में बच्चों को अपराध की दल्दल में ढखेलते हैं तो इसके पीछे जो प्रमुक कारण नजर आते हैं वे हैं यौन शोशन या जबरन वैश्यवृत्ति, समाजिक और धार्मिक मानिताओं की अधा मजदूरी कराने के लिए, घरिलू नौकरी में उनका प्रयोग करने के लिए, क्रिशी स्रमिक, निर्मान कारे या कारखाने आदी में नियोजित करने के लिए, मनुरंजन और खेल के प्रयोजन से उनका उपयोग करने के लिए, उट दोड और सरकस इत्यादी, जान जोखी म डालने वाले खेलों में उनको शामिल करने के लिए अवैद रूप से गोद लेने और देने के लिए तता अवैद रूप से विवाद करने या कराने के लिए बच्चों की तसकरी की जाती है। अपरादियों के संपर्क में आते हैं और उनके चुंगल में फंच जाते हैं और कई बर स्वेम माता पिता भी थोड़े से पैसों के लालच में बच्चों को इस दलदल में धकेल देते हैं। मौली का थिकार बनाया गया है तदा अनुच्चे 24 के अंतरगत 14 वर से कम आयूवर के बच्चों को कार खाने खान या अनि परिसंकट में नियोजन में लगाया जाने को या नियोजित किया जाने को प्रतिशिद्ध किया गया है। भारती सम्विधान की मन्शा के अनुरूप भारती दंड सहिता 1860 की धारा 363 से 374 तक बच्चों के भीक मागने के प्रयोजन से उनका वैपार किया जाना, उनको भीक मागने के लिए विकलांगी करण किया जाना, उनसे बंद्वा मस्दूरी कराया जाने आती को प्रिफक से लेंगी का प्राधों से बालकों के सनरक्षिन अधिनियम, किशोर नियाय बालकों की देख्रेक और सनरक्षिन अधिनियम, बंधवा मजदोरी प्रथा उन्मुलन अधिनियम, बाल मजदोरी रोक्थाम और नियमन अधिनियम, बाल विवह प्रतिशित अधिनियम, मादक पदार्थ अवैद वैपार निशित अधिनियम, अनुसरी जाती और जन जाती अत्याचार निवारन अधिनियम, मानाव अंग प् बच्चों के संरक्षन, उनके पुनर्वास तता ऐसे बच्चों के साथ कारित करने वाले अपराधियों को कठो दंड से दंडित करने के लिए कानुन बनाई हैं। 355 missing person in बिलासपुर विरुद 36 राज्य के मामले में जन्हेत याचिका की माध्यम से राज्य शाषन पुलिस प्रशाषन को विस्त्री दिसा निर्देश जारी किये गए हैं। तथा इससे समन्दि संपूर्ण जानकारी खोया पाया वेब पोर्टल में इंदराज की जाती हैं। तथा इसके लिए समय समय पर हमारी 36 राज विदिक सिवा प्राधिकरन दोरा प्रसिक्षित परालीगल वॉलिंटियर भी सहायता हेतु उपलब्द रहते हैं तथा लोगों को जागरुप करने का प्रयास करते हैं। विदिक सिवा प्राधिकरन दोरा इसकूली छात्र छात्राओं को तथा उनकी अभिवावकों को उनकी सुरक्षा हेतु जागरुप करने के लिए गुट टच, बैट टच आदी समय प्राधिकरन वेशियों पर विदिक साक्षर्ता शिवेर योम शौट फिल्म के माध्यम से लगातार जागरुप करने का प्रयास कर रही है, हमारी सरकार योम राजविदिक सिवा प्राधिकरन इस दिश्चा में सतत समवेधन शील होकर कारे कर रही है, बस आवशकता है हम सभी की थोड़ी सी सजकता, सतरकता योम जागरुपता की, हमें अपने बच्चों को ऐसा माह जागरुपता को इसकी जानकारी दें तथा ऐसी घटनाओं को छेपाये नहीं, क्योंकि यदि ऐसी घटनाओं को छेपाये जाता है, तो भविश में बुरे प्रयणाम सामने ला सकती है, हम सभी की थोड़ी सी सजकता योम जागरुपता, हमारे बच्चों के साथ होने वाले अपरादों को रोकने एवं उन्हें सुरक्षित जीवन प्रदान करने में महती भूमी का अदा कर सकती है, यदि हमारे आसपास ऐसी कोई भी घटनाओं होती है, या आपको अपने आसपास ऐसा कोई भी बच्चा नजर आता है, जिसको देखकर या लगता है, क्योंकि इसी अपरादिक कारिक किया गया है, तो अब ततकाल इसकी सूषना अपने निकटा स्थाने में दीजिए, यदि आप किसी कारण से थाने नहीं जाना चाहते हैं, तो हमारे रास्ट्रे विदिक्षिवा अपरादिकरन के टोल फ्री नंबर 151-00, मैं फिर से बोलूँगा 151-00, य 233-25-28 या Child Help Line No. 1098 में इसकी जानकारी देकर एक जागरुक नागरिक होने का परिचाय दे सकते हैं, मैंने संचिप्त में बाल तसकरी इवं बाल सोशन विशे पर कानूनी जानकारी देने का प्रयास किया है, मैं आशा करता हूं कि मिले द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के लिए उपयोगी साबित होगी, तता हम सभी अपने देश के भविशे, अपने प्यारे बच्चों को एक सुन्दर एवं सुरक्षित जीवन प्रदान कर एक मजबूत रास का निर्मान करने में सहभागी होंगे, अब नयाये आप से मात्र एक कदम की दूरी पर है, या काट शोने शोने दो तीन तीन दो पांच दो आठ में कॉल करके निशुल्क में अपनी समस्याओं का समधान कर सकते हैं, आप सभी ने मुझे ध्यारे से सुना, इसके लिए मैं आप सभी का हिदय से अभारी हूँ, या हम धन्यवाद ग्यापित करता हूँ, जै हिन्द, जै सत्यासगाड, जै जोहार.